Hey guys welcome back to Shivom classes. अब हम अपना जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको डायरेक्टली एग्जाम के अंदर भी देखने को मिल सकता है, तो थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो क्या क्वेश्चन है हमारे पास, why don't two magnetic lines of force intersect each other. कि magnetic field lines जो होती हैं, टू magnetic field lines जो होती हैं, ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं कर सकती, एक दूसरे को कट नहीं करती हैं। क्यों नहीं करती हैं, ये हमारे को क्वेश्चन के अंदर पूछा हुआ है। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि जो magnetic field lines जो होती है, इसकी प्रॉपर्टी क्या होती है। तो इसकी एक प्रॉपर्टी होती है कि टू लाइंस जो होती हैं ये एक दूसरे को कभी भी जो है वो क्या नहीं कर सकती, कट नहीं कर सकती, यानी कि इंटरसेक्ट नहीं कर सकती, एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं कर सकते। हमारा क्वेश्चन के अंदर पूछा है कि two magnetic field lines intersect क्यों नहीं कर सकती, रीजन बताओ। तो अगर आपको पता हो कि हमने डिस्कस किया था कि magnetic field lines क्या होती हैं, कि कोई भी मैग्नेट जो होता है अपने चारों तरफ एक magnetic फील्ड क्रिएट करता है, उसको डिनोट करने के लिए, रिप्रेजेंट करने के लिए हम क्या करते हैं, कुछ लाइंस ड्रॉ करते हैं, उनको बोला जाता है magnetic field lines. कैसे? जैसे मान लो ये एक मैग्नेट है, ये एन पोल, ये एस पोल, इधर एन लिख दो, इधर एस लिख दो, ठीक है। तो इसकी पहली प्रॉपर्टी हमने देखी कि एन पोल पे तो क्या होता है, ये इस तरीके से बाहर की तरफ निकलती है और इस पर जो है वो अंदर की तरफ एंटर करती है। तो इस तरीके से ये क्या होती है, इस तरीके से बाहर निकलेंगे, इस तरीके से एंटर करेंगे, इस तरीके से यहां से बाहर निकली, यहां से इस तरीके से। ये जो है मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट करते हैं। ये क्या है, चारों तरफ एक मैग्नेटिक फील्ड है, और किसके लिए, ये जो मैग्नेट है इसके चारों तरफ। अब इसकी एक प्रॉपर्टी होती है कि ये जो लाइंस हैं ये एक दूसरे को कट नहीं करते हैं। जैसे मान लो मैंने यहां पे डिनोट किया था, मैंने यहां पर डिनोट किया था कि ये लाइन ऐसे जा रही है और ये वाली ऐसे जा रही है, क्या मैंने एक दूसरे को कट किया? नहीं किया। तो कभी भी टू magnetic field lines जो है एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती हैं, कट नहीं करती। क्यों नहीं करती हैं, मैं वो समझाता हूं आपको। जैसे अगर मैं एक पर्टिकुलर पॉइंट पे, जैसे मान लो यहां पे पूछूं कि बताओ मैग्नेटिक फील्ड जो है उसकी डायरेक्शन क्या है, तो आप क्या करेंगे, यहां पर, यहां पे क्या करेंगे, एक इस तरीके से जिस डायरेक्शन में जा रहा है ना उस डायरेक्शन के अंदर एक लाइन ड्रॉ करेंगे, बिल्कुल यहां पे। तो इसकी जो डायरेक्शन होगी वो इस मैग्नेटिक फील्ड की इस पर्टिकुलर पॉइंट पे जो है वो डायरेक्शन को डिनोट करेगा।
इस पर्टिकुलर पॉइंट पे डायरेक्शन को डिनोट करेगा। जैसे मान लो यहाँ पे मैं पूछूँ कि बताओ इसकी डायरेक्शन क्या है magnetic field lines की इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, तो ये क्या करेंगे, इस पर एक इस तरीके से जो है वो लाइन ड्रॉ करेंगे और इसकी जो है वो इस तरीके से क्या है जो है इसकी डायरेक्शन है। अगर जैसे मान लो क्वेश्चन के अंदर पूछ रहा है कि अगर एक दूसरे को कट कर दे तो क्या होगा, अगर जैसे मान लो ये एक लाइन है और ये दूसरी लाइन है, ये क्या है, एक दूसरी लाइन है। अब मैं पूछूँ आपको कि बताओ यहाँ पे इस पर्टिकुलर पॉइंट पे magnetic field lines की जो डायरेक्शन क्या होगी, तो आप इस पर इस तरीके से एक लाइन ड्रॉ कर देंगे और बता देंगे कि ये वाली है। मैं आपको पूछूँ कि यहाँ पे क्या है तो आप ड्रॉ कर देंगे और ये बता देंगे। लेकिन अगर इस पर्टिकुलर पॉइंट पे जो है मैं पूछूँ कि बताओ इस मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या है, तो आप कैसे बताएँगे कि सर ये है, फिर दूसरा बच्चा आएगा नहीं गलत है ये है। तो इसका मतलब एक पॉइंट पे आपको मैग्नेटिक फील्ड की कितनी डायरेक्शन हो गई, टू डायरेक्शन जो है वो आपको देखने को मिलती है, जो कि क्या नहीं है, पॉसिबल नहीं है, जो कि क्या नहीं है, पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हर एक पॉइंट पे magnetic field लाइन की डायरेक्शन जो है वो सिंगल ही हो सकती है, मल्टीपल नहीं हो सकती है। ऐसे समझ में नहीं आता तो ऐसे समझ लो कि हर एक पॉइंट पे एक मैग्नेटिक की एक स्पेसिफिक वैल्यू होती है और जहाँ पर ये इसको कट कर रहा है तो वहाँ पर मल्टीपल वैल्यूज आपको देखने को मिल जाएँगी। इसके अंदर आपको टू डायरेक्शन जो है वो देखने को मिल जाएँगे, एक तो ये और एक ये, जो कि पॉसिबल नहीं है। हर एक पॉइंट पे ओनली सिंगल डायरेक्शन जो है वो पॉसिबल है। इसलिए दो जो magnetic field lines है ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती हैं, क्योंकि इंटरसेक्ट पॉइंट पे जो है आपको मोर देन वन डायरेक्शन जो है वो मैग्नेटिक फील्ड की देखने को मिलती है, जो कि पॉसिबल नहीं है। बस आपको यही लिखना है कि two lines, two magnetic field lines जो है एक दूसरे को कट क्यों नहीं करती हैं, क्योंकि जहाँ पर ये कट करेंगी वहाँ पर जो magnetic field lines, जो मैग्नेटिक फील्ड होगा उसकी डायरेक्शन देखेंगे तो आपको जो है वो टू डायरेक्शन देखने को मिलेंगे, एक इस तरीके से एक इस तरीके से, जो कि पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हर एक पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड जो है उसकी डायरेक्शन सिंगल ही हो सकती है, मल्टीपल नहीं हो सकती है। तो इस तरीके से आप नोटबुक के अंदर कैसे नोट डाउन करेंगे, because we can not have two directions of the magnetic field, एट द सेम पॉइंट, एक ही पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड की जो डायरेक्शन है वो सिंगल ही हो सकती है, मल्टीपल नहीं हो सकती है। अगर वो इस तरीके से इसको कट कर रहा है, जैसे मान लो ये इस तरीके से एक दूसरे को क्या कर रही है, कट कर रही हैं, तो जहां पर ये कट कर रहा है, यहां पे कट कर रहा है, यहां पे कट कर रहा है, तो हम अगर इसकी डायरेक्शन देखेंगे तो ये हो गई, और इसकी डायरेक्शन देखेंगे तो ये हो गई। यानी कि इस पर्टिकुलर एक पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड की कितनी डायरेक्शन आपको देखने को मिल रही है, टू डायरेक्शन आपको देखने को मिल रही है, जो कि पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हर एक पॉइंट पे एक स्पेसिफिक मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन जो है आपको देखने को मिलती है। यहां पर देखेंगे तो ये रही, यहां पे देखेंगे ये रही, यहां पे देखेंगे ये रही, यहां पे देखेंगे ये रही। इस तरीके से हर एक पॉइंट पे आपको क्या एक स्पेसिफिक मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन आपको देखने को मिलेगी, लेकिन जहां पर कट करेंगे वहां पर आपको टू डायरेक्शन जो है वो देखने को मिलती है, जो कि पॉसिबल नहीं है। हेंस हम बोल सकते हैं कि कभी भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो होती है एक दूसरे को कट नहीं करती है, इंटरसेक्ट नहीं करती है। ये इसकी प्रॉपर्टी होती है कि कभी भी टू मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो होते हैं एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती हैं, because we can not have two directions of the magnetic field at the same point. इस तरीके से आप इसका आंसर लिख सकते हैं। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। एक आपके लिए अनाउंसमेंट है कि अगर आपको अपनी क्लास का कंप्लीट स्टडी मटेरियल चाहिए, जैसे notes, videos, model paper, NCERT solutions, MCQ test, previous year के पेपर, ये सब कुछ चाहिए और वो भी बिल्कुल फ्री के अंदर, तो अभी प्ले स्टोर पे जाइए और shivom classes नाम से हमारी जो ऐप है वो ऐप आप डाउनलोड कर सकते हैं। इस ऐप के अंदर आपको सब कुछ फ्री के अंदर मिल जाएगा। एक काम और कर सकते हो, मेरा व्हाट्सएप नंबर जो है वो आप नोट डाउन कर लीजिए, eight six nine six six zero eight five four one, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। अगर किसी भी तरीके का कोई भी डाउट हो किसी भी सब्जेक्ट में तो आप मेरे को डायरेक्टली व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, या फिर नोट्स वगैरह चाहिए हो किसी भी सब्जेक्ट के तो भी आप मेरे को व्हाट्सएप पे जो है वो डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है, समझ में आया, वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.